बड़ी खबर आपको बता दें चंडीगढ़ से, जहां पर E-tendering के मुद्दे पर राजनीतिक बयानबाजी जारी है। digvijay chautala का भी बड़ा बयान सामने आया। दो लाख रुपए की राशि काफी कम है, इसे पहले की तरह बढ़ाया जाना चाहिए, कुछ चीजें अफसरशाही कर रही है। ये तमाम बातें digvijay chautala की ओर से कही गई। आपको बता दें E-tendering को लेकर लगातार विरोध किया जा रहा है। जो पंचायत प्रतिनिधि है उनकी ओर से वजह यह है क्योंकि अब E-tendering की वजह से सिर्फ दो लाख तक का काम जो है वो सरपंच अधिकारी करवा सकते हैं और इसी को लेकर उनकी ओर से विरोध किया जा रहा है। उनका ये कहना है कि इस राशि को बढ़ाया जाए, पहले की तरह कम से कम बीस लाख जरूर किया जाए। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता जितेंद्र चौधरी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, digvijay chautala खुद ही कह रहे हैं कि राशि काफी कम है दो लाख रुपए की।
देखिए, बिल्कुल, अगर हम जननायक जनता पार्टी की बात करें तो गठबंधन में जो है वो सरकार है और digvijay chautala जो कि वरिष्ठ नेता हैं जननायक जनता पार्टी के, उनकी तरफ से ये बात कहना इस बात को दर्शाता है कि कहीं ना कहीं जननायक जनता पार्टी भी इस पूरे मसले को लेकर के सहमत नहीं है, क्योंकि वरिष्ठ नेता हैं digvijay chautala और उनका ये कहना कि दो लाख रुपए की राशि जो है वो काफी कम है और ये अधिकारियों की तरफ से इस प्रकार के मसौदे बनाए जाते हैं, इसलिए उनका विरोध भी उनकी तरफ से किया जाता है। तो सीधे तौर से उनका ये कहना है कि जो पहली व्यवस्था थी उसको बहाल रखना चाहिए, पंचायतों को मजबूत रखने को लेकर के उनका ये साफ तौर से मत है।
जी
और उनका ये भी कहना था कि उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला के समक्ष भी उनकी तरफ से ये बात रखी गई है और खुद उनकी जो माता है यानी जो विधायक है बारडा बारडा से नैना चौटाला, वे भी ये बात कई बार कह चुके हैं। तो जननायक जनता पार्टी भी कहीं ना कहीं इस पूरे मसले पर पंचायतों की जो लगातार।
बिल्कुल जी बिल्कुल जितेंद्र, शुक्रिया तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो वाकई ये हैरान कर देने वाली बात है। देखिए, एक तरफ से अगर बात करें बीजेपी की ओर से तो कुल मिलाकर दो लाख की जो राशि है उसका जो फायदा है दिया जा रहा है, लेकिन।
भाई दो लाख तो बहुत कम है। सरपंच जो बनता है वो दो लाख में काम नहीं चला सकता। दो लाख में तो अब जो है ना छोटी सी गली भी नहीं बनती। तो ये ब्यूरोक्रेसी इस तरह की चीजें कई बार जो है ना पॉलिटिकल will अलग होती है, ब्यूरोक्रेसी अपना वो करती है। इसीलिए मैं ब्यूरोक्रेसी का इस मामले में जो है ना थोड़ा सा विरोध करता हूं कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सरपंच के हाथ मजबूत हो, चुना हुआ नुमाइंदा है। अगर सिर्फ अधिकारी के हाथ मजबूत होंगे तो चुने हुए नुमाइंदे की कोई कीमत नहीं रहेगी।
आपको लगता है E-tendering से अधिकारी का हाथ?
मैंने कहा कि ऐसा ऐसा ना हो जिससे किसी को सड़कों पर उतरना पड़े। सरकार को सबको साथ, सरकार के लिए ब्यूरोक्रेसी इंपॉर्टेंट नहीं है, सरकार के लिए चुनावा प्रतिनिधि इंपॉर्टेंट है।